ओके, सो barium की सीरीज को हम आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करने वाले हैं Barium swallow Procedure के बारे में। तो Barium swallow Procedure जो है उसको किस प्रकार से किया जाता है और किस प्रकार के इसके अंदर इमेज का टेकन किया जाता है, और ये सारा हम आज के इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप हम देखने वाले हैं। Okay, so step by step में हम आज किन किन बातों को देखेंगे कि जो जनरली जो प्रोसीजर किस प्रकार से होता है और क्या है इस प्रोसीजर के अंदर। तो सबसे पहले इस प्रोसीजर के बारे में हम उसकी डेफिनेशन वगैरह चेक करेंगे और प्लस साथ में बात करेंगे इंडिकेशंस की, इंडिकेशन के किन केसेज के अंदर इन प्रोसीजर को किया गया जाता है और कौन-कौन से CONTRA indication हो सकते हैं कि इस प्रोसीजर को नहीं करने के रीजन कौन-कौन से हैं और इसमें कौन-कौन से इक्विपमेंट जनरली जो यूज़ आते हैं और किस प्रकार से हम पेशेंट की प्रिपरेशन को करते हुए वो प्रोसीजर को हम करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही हम बात करेंगे कि किस प्रकार की फिल्मिंग को इस प्रोसीजर के अंदर टेक किया जाता है। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप हम सारे को देखते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Barium swallow स्टडी है क्या, इसकी डेफिनेशन, एक्चुअल में इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो वैसा कि जैसे हम सब जानते हैं कि भाई बेरियम स्टडी है क्या, वो हमने पिछले वीडियो में भी हमने देख लिया था कि बेरियम स्टडी है क्या, इसमें किस प्रकार के कॉन्ट्रास्ट यूज़ लिए जाते हैं और इस कॉन्ट्रास्ट को यूज़ लेने के पीछे रीजन क्या है, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी। अभी हम बात करते हैं Barium swallow Procedure के बारे में। डेफिनेशन की बात करें तो वो क्या कहना चाहता है कि वह रेडियोग्राफिक एग्जामिनेशन या फिर अपर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक का वह रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन जिसमें barium sulfate का यूज करते हुए फेरिंग्स पार्ट, इसोफेगस और स्टमक पार्ट की स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल एबनॉर्मलिटी को दर्शाया जाता है, उसे Barium swallow Procedure कहते हैं। ओके, तो ये सारा हमारा होगा Barium swallow Procedure. अब हम बात करते हैं कि Barium swallow Procedure हो गया, जनरली हमने कौन-कौन से पार्ट इसके अंदर इंक्लूड किए हैं। फेरिंग्स हो गया, इसोफेगस हमने ले लिया और फिर साथ ही साथ में हमने बात की थी जैसे ये लीवर यहाँ पे ओवरलैप कर रहे हैं, ओके, तो ये हमने स्टमक की, स्टमक का अपर वाला पार्ट जो है वो इसके अंदर इंक्लूड होता है। तो इतने जो पार्ट हैं ये सारा हमारा क्या है, Barium swallow Procedure जो है इसमें इंक्लूड होता है। अब हम बात करते हैं कि स्टमक का अपर वाला पार्ट लेते हैं। ओके, तो अपर वाले पार्ट में वैसे हम एक बार स्टमक की एनाटॉमी हम देख लेते हैं। जनरली जो होती है ये हमारा स्टमक है। अब इस स्टमक में ये इसोफेगस वाला पार्ट आके जुड़ा है। अब इसमें सबसे फर्स्ट जो स्पिंचर वाला आ जाता है वो हो जाता है कार्डिया। ओके, कार्डिया के बाद हमारे जो इसका स्टमक के जो पार्ट्स आते हैं वो होता है fundus, first first fundus part, body part और एंट्रम। ये सारे पार्ट हमारे स्टमक के हैं। और यहाँ पे आ जाता है हमारा पाइलोरिक स्पिंचर।
ओके, तो ये हमारा पूरा इसका स्टमक का एनाटॉमी हो गई। तो ये सारे पार्ट को हम किसमें, इसमें Barium swallow Procedure के अंदर इंक्लूड करते हैं। तो Barium swallow की प्रोसीजर देख लिया हमने, इसकी जनरली एनाटॉमी भी हमने देख ली है। अब हम बात करते हैं इसके indication की। तो कौन, किस, कौन कौन से indication है या इस प्रोसीजर को करने के पीछे के रीजन कौन कौन से हैं। तो देखिए सबसे पहले आ गया हमारा सबसे मेन जो है dysphagia, difficulty in swallowing. Dysphagia जो कंडीशन है उसमें क्या होता है कि पेशेंट को निगलने में दिक्कत आती है। तो सबसे फर्स्ट ये हो गया डिस्फेजिया प्रोसेस। डिस्फेजिया के बाद में आता है डिस्पेप्सिया। डिस्पेप्सिया में क्या होता है, हार्ट बर्न। जनरली हम देखते हैं कि जो हमारी जो फूड पाइप है जिसको हम इसोफेगस कह रहे हैं, तो वह क्या होती है कि जनरली जो हमारा ट्रैकिया विंड पाइप है उसके पीछे की तरफ ये फ्लो करती है। ओके, तो बहुत बार हार्ट बर्न के केसेज में भी हम Barium swallow Procedure को किया जाता है। ओके, और इसमें किस क्या आ गया, एब्डोमिनल पेन आ गया। किस कारण एब्डोमिनल में पेन हो रहा है उसको भी हम Barium swallow Procedure किया जाता है। ब्लड इन वॉमिट, वॉमिट जो भी उल्टी वगैरह हो रही है उसमें पेशेंट के ब्लड आ रहा है। प्लस हम बात करते हैं इसोफेजियल कार्सिनोमा। इसोफेजियल कार्सिनोमा की इसोफेगस में किसी भी प्रकार की मेलिग्नेंसी या कैंसर ट्यूमर वगैरह के लिए ये प्रोसीजर किया जाता है। फिर बात आती है इसोफेजियल अल्सर एंड पॉलिप। जब जैसे कि ये इसोफेगस है जनरली, अब इसमें अल्सर या पॉलिप होंगे तो क्या होगा, जनरली इस प्रकार के इसके अंदर पाउच लाइक जो है उभार आ जाएंगे। तो ये जनरली इसोफेगस के अंदर अगर होंगे तो जब भी हम barium कॉन्ट्रास्ट इसमें जाएगा तो ये ये जो चीज़ है, जो अल्सर और पॉलिप्स हैं वो हमें अच्छे से इसमें डायग्नोस हो जाएंगे। ओके, तो इसोफेजियल अल्सर हो गया, पॉलिप्स हो गया। फिर आता है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स। अब देखिए गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स कंडीशन क्या होती है कि जैसे कि ये हमारी इसोफेगस है और यह स्टमक वाला पार्ट है, तो जो भी स्टमक का जो भी खाना वगैरह है वो क्या हो रहा है, गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स, यानी गैस्ट्रिक से होते हुए इसोफेगस में उसका रिफ्लेक्स हो रहा है, यानी कि खाने का पाथ जो होता है उससे डिफरेंट साइड में जा रहा है, यानी कि स्टमक से खाना वापस इसोफेगस में आ रहा है। तो ये सारा इसोफेजियल रिफ्लेक्स है, उसको चेक करने के लिए Barium swallow Procedure किया जाता है। फिर आता है डाइवर्टिकुलम। डाइवर्टिकुलम इसोफेजियल डाइवर्टिकुलम भी हो सकता है। डाइवर्टिकुलम क्या होता है, एक पाउच लाइक फीलिंग्स होती है, फीलिंग डिफेक्ट है ये। ओके, तो इस प्रकार में जब भी ये barium, तो इसमें क्या होगा, जब भी पेशेंट barium पिएगा तो पाउच लाइक फीलिंग के अंदर barium इकट्ठा हो जाएगा। ओके, तो ये था डाइवर्टिकुलम, तो पाउच लाइक फीलिंग्स थी, फीलिंग डिफेक्ट। ओके, अब ये सारे हमने contra indication की बात की। अब हम बात करते हैं contra indication की। contra indication वह कंडीशंस हैं जिसमें ये प्रोसीजर को हमें अवॉइड करना पड़ता है कि इस कंडीशन में ये प्रोसीजर नहीं किया जाएगा। तो, तो अगर बात करेंगे कि जैसे रिसेंटली कोई भी जीआई ट्रैक्ट की कोई भी सर्जरी हुई है या इसोफेगस की कोई भी सर्जरी हुई है, तो उस केसेस, केस में हम Barium swallow Procedure नहीं करेंगे। एक कंडीशन आती है ट्रैकियो इसोफेजियल फिस्टुला। अभी हमने पहले देखा था कि क्या होता है कि जो हमारी जो इसोफेगस है वो ट्रैकिया यानी कि विंड पाइप के पीछे की तरफ बहती है, तो कई बार इन दोनों के बीच में एबनॉर्मल कनेक्शन बन जाता है जिसे फिस्टुला कहते हैं। तो ये ट्रैकियो इसोफेजियल फिस्टुला कई बार होता है, उस केसेज में नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे कि अगर जैसे पेशेंट barium को पीता है या barium को जब भी स्वेलो करेगा तो ये barium किसमें, ट्रैकिया के अंदर चला जाएगा फिस्टुला के कारण, तो ये एक विंड पाइप के अंदर बहुत ही एकदम कंडीशंस बना सकता है इमरजेंसी वाली। ओके, तो इसलिए हमने ये प्रोसीजर नहीं किया जाता है। प्लस आ जाता है ये हर प्रोसीजर के अंदर है एक कौन सा सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी, तो जब भी प्रेगनेंसी केसेस के अंदर रेडिएशन से वैसे ही पेशेंट को अवॉइड रखना है, दूर ही रखना है, तो उस केसेज में नहीं करेंगे। प्लस आता है complete bowel obstruction. Complete bowel obstruction में क्या होता है कि जैसे कि बाउल के अंदर किसी भी प्रकार का ऑब्स्ट्रक्शन यानी कंप्लीटली रुकावट है, तो उस केसेज में हम barium नहीं पिलाएंगे क्योंकि उसको एक्सीड नहीं कर पाएगा पेशेंट। ओके, तो ये थे हमारे contra indication. contra indication की बात आते ही बाद में हम बात करते हैं इक्विपमेंट्स की। तो इक्विपमेंट्स के अंदर जनरली मोस्ट जो इक्विपमेंट्स हैं, एक्सरे यूनिट हो गया, fluoroscopy with flu with spot film device. Spot film होने से क्या फ़ायदा रहेगा कि जब भी हमें किसी भी प्रकार की एबनॉर्मलिटी रखी दिखेगी हम उसी समय इमेज को टेक कर सकते हैं। फिर आ गया barium sulfate, ये तो कॉन्ट्रास्ट मीडिया है, जनरली मोस्ट यूजफुल है। प्लस बात आती है स्टेराइल ग्लास की। स्टेराइल ग्लास वगैरह जो हो गई और भी स्टेरलाइज इक्विपमेंट्स वगैरह जो भी हो गए, ग्लव्स हो गए, ये सारे हमें इसमें इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट बात करते हैं पेशेंट के प्रिपरेशन की। अब सब कुछ हमारे पास तैयारी हो गई, अब बात आती है पेशेंट को प्रिपेयर करना है प्रोसीजर के लिए। क्यों अब देखिए कि fasting about two hour patient barium swallow करें प्रोसीजर के समय दो घंटे से फास्टिंग में होना चाहिए, यानी कि कुछ भी खाया पिया नहीं होना चाहिए। तो ये हो गया फास्टिंग अबाउट टू आवर्स, दो घंटे से ज़्यादा भी। फिर अब क्या करेंगे, जो भी प्रोसीजर हैं इस प्रोसीजर के जो भी स्टेप्स हैं हम उस पेशेंट को बताएंगे ताकि उस पेशेंट को किसी भी प्रकार का हेजिटेशन नहीं हो जब हम प्रोसीजर कर रहे हैं। तो पूरा प्रोसीजर उसको एक्सप्लेन करेंगे, प्लस उसके जो भी मेटेलिक ऑर्नामेंट वगैरह जो पहन रखे हैं पेशेंट ने वो सारे रिमूव करवाएंगे ताकि हमें रेडियोग्राफी के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं हो। तो सारे मेटेलिक ऑर्नामेंट हटा देंगे, पूरा पेशेंट को एक्सप्लेन कर देंगे जो भी प्रोसीजर हैं, और इस प्रकार से हमारे पेशेंट की प्रिपरेशन हो जाएगी। अब हम बात करते हैं प्रोसीजर के बारे में। प्रोसीजर में जनरली क्या किया जाता है कि पेशेंट को सुपाइन टेबल पे सुलाया जाता है, सुला के एक प्लेन फिल्म को टेक किया जाता है। प्लेन फिल्म को टेक करेंगे, हमारे मोस्ट कॉमनली पार्ट कौन से थे, फेरिंग्स हो गया, इसोफेगस हो गई और स्टमक का अपर पार्ट हो गया। ओके, और स्टमक का अपर पार्ट हो गया। तो ये सारे पार्ट उस प्लेन फिल्म के अंदर आने चाहिए। ओके, तो patient lie supine, supine patient सोएगा और एक प्लेन फिल्म हम लेंगे जिसके अंदर कौन कौन से पार्ट इंक्लूड होने चाहिए, फेरिंग्स हो गया, इसोफेगस और स्टमक पार्ट इंक्लूड होने चाहिए। ये थी इमेज प्लेन फिल्म। अब आफ्टर कॉन्ट्रास्ट की जो इमेज होगी वो अभी देखिए, आफ्टर कॉन्ट्रास्ट। अब कॉन्ट्रास्ट कैसे देंगे पेशेंट को, वन माउथफुल कॉन्ट्रास्ट, यानी वन माउथफुल बोले तो टेन टू फिफ्टीन एम एल हम पेशेंट को कॉन्ट्रास्ट देंगे। उस पेशेंट को कॉन्ट्रास्ट एक माउथफुल कॉन्ट्रास्ट दिया, उसके बाद हम उस पेशेंट को क्या कहेंगे, जब भी हम उस कॉन्ट्रास्ट को स्वेलो करने के लिए कहें या निगलने के लिए कहें, तब एक बार में निगल के रुक जाना है, क्योंकि अगर पेशेंट रुकेगा नहीं तो मोशन आर्टिफैक्ट्स आ सकते हैं। तो इसलिए हम पेशेंट को क्या कहते हैं, स्टॉप करने के लिए कहते हैं एक बार निकलने के बाद। ओके, तो जैसे ही एक बार निकलने के बाद पेशेंट स्टॉप होता है, हम उस समय क्या करेंगे, फ्रंटल यानी कि एपी इमेजेस और ऑब्लिक इमेजेस टेक करेंगे। ऑब्लिक हो गया है और लेटरल इमेजेस उसके अंदर हम टेक करेंगे। यानी कि जैसे ही पेशेंट कॉन्ट्रास्ट मीडिया को स्वेलो करेगा, हम उस समय क्या करेंगे कि फ्रंटल जैसे ही पेशेंट स्वेलो करके रुका तो हम उसके अंदर एपी फिल्म जो हो गई, लेटरल हो गई या ऑब्लिक फिल्म जो हो गई, ये सारी इसके अंदर हम टेक करेंगे। ओके, तो मोस्ट कॉमनली जो इसके अंदर इमेजेस होती है वो कौन कौन सी होती है वो हम इस फिल्मिंग प्रोसेस में देख लेते हैं कि ऑब्लिक वाली क्यों ज़रूरी है और एपी फिल्म है वो कब ली जाती है। अब देखिए क्या होता है कि जो जनरली जो फिल्मिंग वाले हैं, सबसे फर्स्ट हमने प्लेन फिल्म ले ली, ये फर्स्ट इमेज हो गई हमारी प्लेन फिल्म। फिर बात आती है आफ्टर कॉन्ट्रास्ट के। आफ्टर कॉन्ट्रास्ट में कौन कौन सी इमेज है मोस्ट कॉमनली ली जाती है कि एपी फिल्म जो है उसमें कौन कौन से पार्ट इंक्लूड होना चाहिए, इसोफेगस वाला पूरा पार्ट आ गया, ओके, प्लस स्टमक वाला पार्ट आ गया, ये पूरी एपी फिल्म हो गई। जैसे एपी फिल्म हुई है वैसे ही हमारी लेटरल फिल्म है, उस लेटरल फिल्म में भी ये सारे इसोफेगस और स्टमक वाला पार्ट उसके अंदर इंक्लूड होना चाहिए। ओके, तो ये हो गई हमारी लेटरल फिल्म। अब बात आती है ऑब्लिक फिल्म की। ऑब्लिक फिल्म क्या है कि कुछ केसेज होते हैं उसके अंदर ही ऑब्लिक फिल्म को टेक किया जाता है, जैसे oblique images if needed. Okay, यानी कि हमें जब ज़रूरत होती है तो मोस्टली ये कब ऑब्लिक इमेजेस कब ली जाती हैं, जब डॉक्टर्स को क्या होना है, एक तो barium फील्ड इसोफेगस चेक करनी हो पूरी, तो वो उसको देखने के लिए ऑब्लिक इमेज। और कई बार क्या होता है कि barium फील्ड इसोफेगस कई बार फिस्टुला वगैरह के कारण भी चेक किया जाता है, और ट्रैकिया और इनके बीच में तो कहीं एबनॉर्मल कनेक्शन तो नहीं है, उसको चेक करने के लिए भी बहुत बार ऑब्लिक इमेजेस ली जाती है। फिर आती है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स। इस गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स अभी हमने बात की थी कि जो भी स्टमक से जो फूड है वो कहाँ जा रहा है, इसोफेगस के अंदर जा रहा है, तो उस रिफ्लेक्स को चेक करने के लिए ऑब्लिक इमेजेस को टेक किया जाता है। अभी हमने पूरा प्रोसीजर हमने कंप्लीट हो गया है। After care, after contrast images हमने देख ली, किस किस प्रकार की इमेजेस कब कब इंपॉर्टेंट होती है वो चीज़ हमने देख ली, ऑब्लिक इमेजेस की हमें कब ज़रूरत होती है। अब बात आती है एक जनरल प्रोसीजर के अंदर हम किस प्रकार की इमेज को टेक करते हैं। तो एपी इमेज जो हम ये फर्स्ट जो इमेज देख रहे हैं, ओके, तो ये हो गई हमारी एपी इमेजेस जिसके अंदर फेरिंग्स, फेरिंग्स आ गया, इसोफेगस हो गई और स्टमक का पार्ट हो गया। ओके, तो ये सारे पार्ट हमारे इस एपी फिल्म के अंदर आ गए। प्लस जब हम लेटरल वाली इमेज देखते हैं, लेटरल वाली इमेज में भी फेरिंग्स पार्ट, इसोफेगस और स्टमक वाला अपर पार्ट, तो ये हो गई हमारी लेटरल इमेज। तो एक जो जनरली जो Barium swallow का जो प्रोसीजर होता है उसके अंदर मोस्टली जो है इमेजेस Barium swallow जो प्रोसीजर उसके अंदर एपी एंड लेटरल इमेज को प्रेफर किया जाता है। बहुत से कुछ कंडीशंस होती हैं जिसके अंदर हम ऑब्लिक इमेजेस भी टेक करते हैं। ओके, तो ये था हमारे प्रोसीजर की इमेज। अब इस प्रोसीजर के आफ्टर केयर्स जो हैं उसको देख लेते हैं कि आफ्टर केयर पेशेंट का प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद हम उसको किस प्रकार के इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, यानी कि increase the fluid intake. Okay, fluid intake को बढ़ाना है किस लिए, ताकि कॉन्स्टिपेशन वगैरह नहीं हो। ओके, और फ्लूइड इंटेक जितना ज़्यादा फ्लूइड इंटेक बढ़ाएंगे उससे क्या होगा, जो barium जो है सस्पेंशन या barium का जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया है वो क्या होगा, जल्दी से जल्दी बॉडी से एक्सीड हो जाएगा। और पेशेंट को एक और चीज़ इन्फॉर्म करनी है कि जो भी पेशेंट को हम बता देंगे कि दो दिन, दो या दो से अधिक दिन तक आपका जो फिकस मटेरियल है वो वाइटिस हो सकता है, तो इससे घबराना नहीं है। ओके, तो ये हमारी आफ्टर केयर के अंदर आता है। Okay, thank you, see you in next video, thank you.